मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और छोटी सी जो जानकारी मैंने आपको बताने की कोशिश करी है उसे आप समझेंगे। वीडियो को गलत मत लेना, लेकिन जो जानकारी आपने जो जिम्मेदारी मुझे दी है वो जिम्मेदारी मैं पूरे तरीके से निभाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है, किसी चीज़ का अगर फ़ायदा हो रहा है, किसी चीज़ का अगर नुकसान हो रहा है तो वो भी बताना मेरा कर्तव्य है। इसलिए मैं आप सभी से निवेदन यही करूंगा कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। इस वीडियो में बताई गई सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत अच्छे तरीके से मैंने रिसर्च करके इस वीडियो में कंटेंट डाला है जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। प्रेगनेंसी जिन लेडीज़ को है, जो लेडीज़ प्रेग्नेंट है, उनको हल्दी का सेवन बहुत कम क्वांटिटी में करना चाहिए। अगर रेगुलर एज ए सप्लीमेंट अगर वो हल्दी का उपयोग करते हैं तो कई बार एबॉर्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि जब हल्दी का हम सेवन करते हैं इसकी तासीर गर्म होती है, ये गर्म तासीर की होती है और ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को लाने में भी हेल्प करता है। तो अगर किसी पेशेंट्स के हार्मोनल डिसबैलेंस होंगे तो आप समझ सकते हैं कि उस महिला के एबॉर्शन होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो पहला एक बड़ा नुकसान आपको हो सकता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी है उन महिलाओं को हल्दी का सेवन बिल्कुल अच्छी क्वांटिटी में या फिर अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर उन महिलाओं को हल्दी का सेवन बिल्कुल न दें, राइट, क्योंकि ये एबॉर्ट बच्चे को कर सकते हैं, एबॉर्शन होने के चांसेस बढ़ा देती है हल्दी, राइट। क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि ये एमसी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसे लाने में मदद करता है। तो अगर उस हार्मोन को बढ़ाएगा तो एबॉर्शन, जिनको प्रेगनेंसी है उनको एबॉर्शन होने के भी चांसेस रहेंगे, राइट। दूसरा इसका नुकसान होता है कि डायबिटिक के पेशेंट्स में, डायबिटीज जिनको होती है, जो चाहे वो मेल्स हों, फीमेल्स हों, बुजुर्ग हों हमारे, उनको अगर किसी को भी पेशेंट को अगर डायबिटीज होती है तो डायबिटीज में क्या करता है कि हम नॉर्मली मेडिसिन लेते रहते हैं ब्लड शुगर को कम करने के लिए, और इसी तरीके से जब हम हल्दी का रेगुलर यानी कि एज ए सप्लीमेंट सेवन करते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा कम हो सकता है। मतलब कहने का ये कि हल्दी लेने से हमारी ब्लड शुगर कंट्रोल होती है, कम होती है, राइट। बट यहां पर जो प्रॉब्लम होती है कि हम मेडिसिन भी ले रहे हैं और हल्दी का भी सेवन कर रहे हैं, तो एकदम से आपकी जो ब्लड शुगर लेवल है वो फॉल डाउन हो सकता है, जिसकी वजह से आपको कई सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कई सारी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आप हल्दी ले रहे हैं तो हल्दी लेने से पहले आप एक बार ज़रूर ये चीज़ कंसल्ट करें अपने डॉक्टर से कि डॉक्टर साहब हम ये फलानी मेडिसिन ले रहे हैं तो इसके साथ में हम हल्दी लें या नहीं लें। तो ये जो टिप्स है, ये जो नोट है, ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार हमें पता नहीं होता है कि हम मेडिसिन ले रहे हैं और उसके साथ में हमें हल्दी लेना है कि नहीं लेना है। दूसरी चीज़, आपको एंटीहिस्टामिनिक मेडिसिन जो होती हैं और एंटीबायोटिक्स जो मेडिसिन होती हैं और आ, कई ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो ब्लीडिंग्स वाली होती हैं, उन दवाइयों के साथ में भी आपको हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए, आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है, राइट। इसके अलावा दोस्तों जिन पेशेंट्स को स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनकी गर्म तासीर की वजह से उनकी स्किन समस्याएं बढ़ती हैं, तो ऐसे पेशेंट्स को भी हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जिनको एनीमिया की प्रॉब्लम होती है, एनीमिया मतलब कि खून की कमी होना, जब शरीर में हमारे में खून की कमी होती है तो ऐसे मरीजों में क्या होता है कि खून जब कम होता है और आयरन की डेफिशिएंसी स्पेशली होती है और उस टाइम पर अगर हल्दी का सेवन करते हैं तो उन मरीजों का आयरन का जो एब्जॉर्प्शन होता है, एब्जॉर्प्शन यानी कि अवशोषण होना, मतलब कि जैसे कोई चीज पानी में अगर हम डाल दें, जैसे फॉर्म अगर हम पानी में डाल देंगे तो उस पानी को फॉर्म अवशोषित कर लेती है, एब्जॉर्प्शन उसका प्रोसेस जो होता है वो कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसी तरीके से आयरन का जो एब्जॉर्प्शन होता है बॉडी के अंदर वो कम हो जाएगा, घट जाएगा। इसकी वजह से आपकी जो आयरन डेफिशिएंसी है वो पूरी नहीं होगी। तो आप हल्दी का भी सेवन कर रहे हैं और आप आयरन की भी मेडिसिन ले रहे हैं या आयरन की मेडिसिन आप नहीं ले रहे हैं, तो आयरन की मात्रा कम होगी बॉडी में, इसलिए आपको ध्यान रखना है। देखिए डायरेक्टली ये आयरन को कम नहीं कर रहा है, ये आयरन को एब्जॉर्प्शन की जो प्रोसेस है उसे कम कर रहा है, तो उसकी वजह से आपकी बॉडी में खून की कमी और ऊपर से एनीमिया का मरीज है तो उस मरीज को कोई फर्क नहीं पड़ेगा खून बढ़ाने वाली दवाइयों से। इसलिए आयरन की डेफिशिएंसी जिन मरीजों को है, स्पेशली मैं कहूंगा एनीमिया जिन मरीजों को है, तो उन मरीजों को हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए या फिर अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करने के बाद ही हल्दी का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों होता है किडनी स्टोन। किडनी स्टोन में आपने देखा होगा कि जो ऑक्सलेट होता है, ऑक्सलेट जो होता है उसकी कई सारी प्रॉब्लम्स की वजह से आपको स्टोन बनती है। जो कैल्शियम ऑक्सलेट होता है, कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से मोस्टली केसेस में किडनी के अंदर स्टोन पाई जाती है और वो कैल्शियम ऑक्सलेट से ही बनता है। लेकिन हल्दी के अंदर भी कैल्शियम ऑक्सलेट की मात्रा हाई होती है, ज़्यादा होती है, और आपको अगर किस किडनी स्टोन बनने की हिस्ट्री है या पहले आपको हो चुकी है या कई मरीज ऐसे हैं जिनको एक आध बार हो चुकी है, तो ऐसे मरीजों में हल्दी का सेवन कम से कम करने की कोशिश करें, क्योंकि उसके अंदर कैल्शियम ऑक्सलेट की मात्रा हाई है, तो कैल्शियम ऑक्सलेट के स्टोन बनने के चांसेस बढ़ जाएंगे किडनी के अंदर। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जिन मरीजों को कैल्शियम ऑक्सलेट की स्टोन बनती है उनको ये चीज का बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना है। दूसरा, कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो ब्लीडिंग डिसऑर्डर से ग्रसित होते हैं, यानी कि जैसे हीमोफीलिया वगैरह है, ऐसे पेशेंट्स होते हैं, तो ऐसे मरीजों को भी हल्दी का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ये ब्लीडिंग मैकेनिज्म को कम कर देता है, ये एज ए एंटीकोगुलेंट काम करता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये, अ, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स जिन पेशेंट्स को हैं, हीमोफीलिया की जिनको प्रॉब्लम है, तो ऐसे मरीजों में हल्दी की, अ, सेवन जो है वो कम से कम करें या फिर अपने डॉक्टर की सलाह से करें। एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें कि सर हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें मेडिसिन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो ये तो हुए नुकसान वाली बात। अब देखिए बात करें कि जिनको हल्दी के बेनिफिट्स होते हैं तो ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और मैं मानता हूँ इस चीज़ को कि हल्दी हमें सेवन करना भी चाहिए, लेकिन बात यह है कि हमें कितनी मात्रा में करनी चाहिए हल्दी का सेवन। और अगर आप हल्दी का सेवन करते हैं तो हल्दी के सेवन से आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स दूर होती हैं। जैसे जिन मरीजों को बलगम बनता है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, राइट। दूसरा, जिन मरीजों को, अ, खांसी जुकाम होता है, जिन मरीजों को फेफड़ों से संबंधित प्रॉब्लम्स होती हैं, उनके लिए हल्दी बहुत ज़्यादा अच्छा है। जिन मरीजों को ज़्यादा ठंड लगती है, सर्दी के मौसम में उनको ठंड लग जाती है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। जिन पेशेंट्स को, अ, शरीर में स्वेलिंग है या हड्डी उनकी फ्रैक्चर है या हड्डी से संबंधित थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, तो उनके लिए भी हल्दी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। और उसके साथ में ऐसे पेशेंट्स जिनके अंदर, अ, कई ऐसे इन्फेक्शंस हो जाते हैं, फंगल इन्फेक्शन होते हैं, तो एंटी फंगल का भी ये काम करता है। तो बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं, लेकिन किसी भी चीज़ का एक्सेसिव यूज हमारे शरीर के लिए नुकसान कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे समझिएगा कि अगर हम एक एप्पल, एक सेब अगर हम डेली खाएं तो आपने सुना होगा कि एप्पल तो बहुत अच्छा फल है और उसके नुकसान भी नहीं होते हमें, लेकिन ध्यान रहे कि अगर आपको किसी भी चीज़ का एक्सेसिव यूज, अ, अगर आप कर रहे हैं, हो रहा है, तो आपको नुकसान होंगे। एप्पल आप डेली खा रहे हैं, लेकिन उसके एक ऐसी सीमा होगी जब आपको उसके नुकसान होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। पानी है, पानी हमारे बॉडी में नॉर्मली हम पीते हैं, लेकिन जब हम उसका एक्सेसिव यूज करते हैं तो हमें उसके नुकसान होते हैं। अब अगर बात करें कि कितना हमें हल्दी लेना चाहिए, तो आधा चम्मच जो हमारा हल्दी है वो हमें डेली हम ले सकते हैं। और अगर हम करक्यूमिन की बात करें तो ये 200 सौ एम जी पर डे के हिसाब से हमारी एक, अ, डोज है जो कि हम नॉर्मली ले सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि किस सोर्स से हम ले रहे हैं, किस तरीके की हल्दी हमारे पास है या कहाँ से हमारे पास हल्दी आई है, वो सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें अगर आप हल्दी लेते हैं। और नॉर्मल जो हमारी रूटीन लाइफ में हल्दी जैसे सब्जी में डलती है, दाल में डलती है, वो चीज़ एक अलग मैटर है, बट आपको अगर एक्स्ट्रा हल्दी लेने की ज़रूरत पड़ रही है तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको आधी चम्मच से कम मात्रा में हल्दी लेना है। इससे ज़्यादा आप हल्दी का सेवन नहीं करें, आपको नुकसान हो सकता है अगर आप इससे ज़्यादा हल्दी का सेवन करेंगे। आधी चम्मच से अगर आप ज़्यादा, जो हमारी छोटी चम्मच होती है ना, जो नॉर्मली हम जिससे हम खाना खाते हैं, वो जो चम्मच होती है उसकी आधी मात्रा की मैं बात कर रहा हूँ, उससे भी कम आप, मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि उससे भी आप कम लीजिएगा, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, राइट। और एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, चाहे वो कोई भी आपको बताए कि आपको एक चम्मच लेना है, आधे चम्मच लेना है, लेकिन अपने जो, जो मेडिसिन जहाँ से चल रही है आपकी, उनसे एक बार ज़रूर कंसल्ट करें कि हमें कितनी मात्रा लेनी है। मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और छोटी सी जो जानकारी मैंने आपको बताने की कोशिश करी है उसे आप समझेंगे। वीडियो को गलत मत लेना, लेकिन जो जानकारी आपने जो जिम्मेदारी मुझे दी है वो जिम्मेदारी मैं पूरे तरीके से निभाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये जो इन्फॉर्मेशन है, किसी चीज़ का अगर फ़ायदा हो रहा है, किसी चीज़ का अगर नुकसान हो रहा है, तो वो भी बताना मेरा कर्तव्य है। इसलिए मैं आप सभी से निवेदन यही करूंगा कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। इस वीडियो में बताई गई सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत अच्छे तरीके से मैंने रिसर्च करके इस वीडियो में कंटेंट डाला है जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है और बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।